देप्रिसियेशन What is depreciation? Depreciation से मुराद यह होता है कि जब हम कोई fix asset को fix asset fix asset को use करते हैं तो उसकी value use करने की वज़ा से गर जाती है स्वार आएगा sir what is fix asset? एसे asset जिसकी life एक साल से जादा हो वो हमारे fix asset कराते हैं जिसमें building है जिसमें office equipment है जिसमें furniture है machine है जिसके अंदर और भी बहुत सारे fix asset vehicles हैं गारियां जिसे कहते हैं तो इस सारे non-current asset है जिसको use करने की वज़ा से इनकी value गर जाती है उस value गरने को depreciation कहते हैं जिससे हम कहते हैं एप्रीशेट करना तो depreciate का मतलब बढ़ाना depreciate का मतलब कम करना याद रखेगा सारे fix asset की value यूज करने के बाद गरती है इस पर accounting standard except land land की value कभी भी नहीं गरती land का depreciation नहीं होता ये बाद वकाद आपको तंग करने के लिए आ जाएगा तो याद रखेगा land का depreciation नहीं होता land का depreciation नहीं होता अब इस हवाला जो भी हो आप chat पे भी लिख सकते हो on life class चल रही है और अगर आप पूछना चाहें तो पूछ भी सकते हैं कोशिश कीजिएगा कि concept अच्छे से की लिए हो land पर depreciation नहीं होता अचले हम depreciation निकालना इस्टार्ट करते हैं अचले method to calculate depreciation इसके method कितने हैं सिर्फ दो ही method हैं straight line method और diminishing method इस पर accounting standard सिर्फ दो ही method हैं यह हमारे become और intermediate में बता देते हैं पांच-पांच कोई method नहीं है अच्छा straight line जो method है इसके कुछ sub जैसे आपके intermediate में hours method पराते हैं unit method पराते हैं और sum of your digit VC का part है तो यह इसके sub part है तो हम इसको method नहीं कहते हैं हम इसको straight line ही कहते है और दूसरा method है जो book value पर निकलता है लेकिन यह वक्त के साथ बताता हूँ पहरे मैं आपको straight line के डियर करता हूँ सबसे पहरे straight line method पहरे एक सवाल करेंगे पहरे concept बनाएंगे पहर हम एक सवाल करेंगे let's suppose एक machine है जिसकी cost है 5 लाग कतनी है पांच लाग इसकी जो life है estimated life यह आपको सवाल में दीवी होगी जैसे अभी मैं सवाल करवाँगा तो past paper का तो आपको idea हो जाएगे estimated life is five years और इसकी scrap value scrap value से मुराद जब हम इसे use कर लेंगे तो जब हम इसे sale करने जाएंगे scrap कुछ मिलेगा हमें उसे का जाता है scrap value इसकी scrap value let's suppose 50,000 है now what is the depreciation per year per year depreciation क्या होगा तो दरा straight line method S पर straight line method तो देखें दरा calculation for depreciation by straight by straight line method तो एक एक straight line method अच्छा जी straight line method बजायर तो इसका एक formula है लेकिन formula भी drive करना आना चाहिए कोई भी formula याद नहीं होता किसी ना किसी base पर बनावा होता है formula क्या है deb per year निकालने का deb per year निकालने का formula है total cost यानि कि machine की total cost है इसमें से आप minus पर दो scrap value जो आपको मिल जाएगी after usage of life और इसको divide कर दो आप इसको divide कर दो estimated life in year से ठीक है अभी देखे मैं आपको देखे देखे कितनी आसानी से सारे method करवा देता हूं बस concept कर दिया रखेगा total cost कितनी है इसकी machine की 5 लागे ठीक है इसमें से आप minus कर दो scrap value यानि के जो आपको use करने के बाद मिल जाएगी 50,000 और इसको आप divide कर दो इसकी life से estimated life 5 year अच्छा जी अब जब आप estimated life 5 year है अच्छा यह Excel के ओपर लिख रहा हूं तो इस वजह से आप आप जब इसको answer निकालोगे तो जो पांच लाग में से 50,000 को माइनस करके value आएगी यानि के सारे 4 लाग इसे हम कहते हैं depreciable cost क्या कहते हैं यानि के total cost में से total cost में से total cost में से scrap value माइनस होती है scrap value माइनस होती है उसे क्या कहा जाता है उसे कहा जाता है depreciable cost क्या कहा जाता है depreciable यानि के AC cost जिस पे उपर depreciation निकलेगा depreciable cost का जाता है ठीक है तो यह याद रखिएगा depreciable cost क्या होती है सारे 4,000,000 depreciable cost है और then after इसको मैं divide कर दूँगा उसकी life से इसकी life कितनी है 5 year तो यह आपके पास जो depreciation आएगा यह आजाएगा 90,000 per year depreciation अच्छा अब इस सवाल को दोड़ा और enhance करते हैं let's suppose यह machine आपने लिए April 2015 में April 2015 में अब आपको कह रहा है तीन साल का depreciation निकालो इतने का साल का निकालो तीन साल का तो अब ज़रा देखें कैसे निकालेंगे अब मैं निकालने जा रहा हूँ depreciation expense यानि के मेरे books में यानि के accounts में क्या में entry लेके जाओंगा depreciation की 2014 में लिए फिर 2015 फिर 2016 तीन साल का निकालने है 2015 में लिए 2016 और 2017 का निकालने है अब यह year है year 2015 लिख देता हूँ year 2015 year 2016 year 2017 का निकालने है अब कैसे निकलेगा state line में हर साल depreciation सेम होता है हर साल सेम होता है यह point याद रहीगा आपको अच्छा जिस साल आपने खरी दी है अगर उस साल जैर सी बाते हम कहीं job करने के लिए जाते हैं और मैंने start की यह job let's suppose 11 तारिक से और 30 तारिक को जब मुझे salary मिलेगी तो क्या पूरे महीने की तो नहीं मिलेगी उनने जितने दिन काम किया उतनी मिलेगी तो यही वाली चीज़ा आप याद रखिए कि जब यह जो 90,000 है यह तो पूरे साल का depreciation है जबकि हमने 2015 में machine खरीदी है April में तो यहाँ पर यह पॉइंट याद रहेगा कि April यानि कि month prorate करना पड़ेगा इससे आप क्या करोगे 90,000 को divide कर दोगे 12 से तो एक महीने का depreciation आए अपरेल माई, जून, जुलाई, आगस्ट, सेप्टमबर, ऑक्टूबर, नवंबर, दिसमबर, नाइन मन्त का यह पेले साल का depreciation आ गया नाइन मन्त और आप इसकी entry क्या बना दोगे depreciation expense debit depreciation expense debit और allowance for, allowance for depreciation credit यह इसकी क्यलाती है, adjusting entry, क्या क्यलाती है, adjusting entries, जब मैं सवाल कर वाँगा तो फिर आपको यह आना चाहिए, adjusting entry, मैं भी पूरे concept clear कर रहा हूँ, ताकि जब आप सवाल सौल करें, जो पहली class का बच्चा है, उसको भी अच्छे तरीके से आ जाएगा, हर साल की ए बनेगी 67,500 से, फारीक आ जाएगी, जिस साल का year end है, यानि कि 31 December 2015 को यह entry pass कर दो गया, इसी तरह से 2016 की भी बन जाएगी, same entry, 2016 की बन जाएगी, जिससे कहेंगे, adjusting entry, ठीक है, और 2016 में जो amount आएगी, वो कितनी आ जाएगी, 90,000 आ जाएगी, यहां तक तो उमीद है कि आपको clear होने लगेगा, और 2017 की भी बन जाएगी, यह के राती है, adjusting entry, अब इसकी closing entry भी होती है, closing entry भी same amount से बनेगी, लेकिन closing entry में क्या होगा, closing, closing entries, closing entry में profit and income summary या profit and loss लिख दो आप, income summary debit या profit and loss भी लिख सकते हो, profit and loss account, debit हो जाएगा, और depreciation, depreciation expense आपका credit हो जाएगा, यहां तक तो इसी तरह से 2016 की भी बन जाएगी और यही amount आएगी, यह हो गई adjusting and closing, इस सवाल को थोड़ा और change करते हैं, इस सवाल को थोड़ा और बैतर बनाते हैं, let's suppose, सवाल कोई, क्योंके concept बनता जा रहे है न, तो फिर ची unit और hour को भी, मैं आपको यहीं पर some of your digit और सब कुछ बता देता हूँ, let's suppose, यहां पर इसकी life unit में भी दीवी है, life in unit and life in hours भी दीवी है, let's suppose, एक लाग unit इसकी life है पूरी इस साल में, और hours में डेड़ लाग hours इसकी machine की life है, जब भी आपको सवाल में कहेगा unit in hour, तो आपको स सवाल में बता देगा, during, let's suppose, 2015 machine operated 25,000 hours and produce 40,000 units, यहां आपको सवाल में बता देगा, इसी तरह से, let's suppose, 2016 इस सवाल में आपको बता देगा, जब भी, तब ही मैं कहता हूँ, यह straight line का ही part है, let's suppose, इसके अंदर आपको बता दिया 50,000, और इसके अंदर आपको units आपको देदी है 80,000, यह आपको क्या और कह रहा है, calculate करो depreciation, अब कोई चीज़ अलग नहीं होगी, आप देखे, मैं कैसे कर रहा हूँ, अब बस आपने क् calculation for depreciation, इसको state line भी लिखें, या फिर जाद अदर अमूमन लोग इसको hours method intermediate पे करवाते हैं, पहले लिख देए हाँ, unit method और इसके बाद hours method, hours method लिख देए पहले, total cost, यहाँ पर depth per year की जगा आजाएगा, hours आजाएगा, total cost minus scrap value divided by life in hours आजाएगा, ठीक है, यहाँ तक तो आपको आगया, आप depth per hour निकालना है आपको, total cost minus scrap value यानि के पांच लाग की इसकी cost थी, और प्चास हजार इसकी scrap value है, यह आपने minus कर दिया, और life in hour आजाएगी, life की जगा क्या हो जाएगी, hours में life कितनी है, one lakh 50,000, कितनी है है, one lakh 50,000 units, one lakh 50,000 hours है, अब आपने जब calculate किया, तो आपको बस्तर hour आगया है, यह एक घंडा अगर machine को हम चलाएगे, तो हमारी value कितनी गिर जाएगी, तीन उपे गिर जाएगी, और hour depreciation आगया, जब आप depreciation expense निकालोगे, 2000, यह सब मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, दो साल का, 2015 का और 2017 का, जब 2015 का निकालोगे, 2015 में machine कितने गंटे चली है, 25,000, तो आप यहां पे क्या कर लोगे, 25,000, जितने गंटे चली हो, और hour का rate कितना निकाला, आपने 3 रुपे, तो यह इसका expense आगया, इसी तरह से 2016 में machine कितने hours चली है, 50,000, 50,000 multiply by 3, अब चाहो तो यहां पे formula लिखतो, operating hours, operating hours into per hour, यह formula बन गया, मतलब यह कोई अलग method नहीं था, बताना यह चाहरा था, कि यह कोई अलग method नहीं, यह state line का ही part है, इसी तरह से इसकी adjusting entry में जो amount आजाएगी, फिर 75,000 आजाएगी, जो हमने calculate करके निकाली, 2016 में जो amount आएगी, वो 1,50,000 आजाएगी, जो आपका depreciation आया है, वही आप यहां पे रख दो कि जो closing entry में बनाते हो, यह depreciation निकालने का unit और hours में तरीके कार है, अब unit में हो गया, अब let's suppose यह कहता है hours में, अब बचे परेशान के sir hours में कैसे निकाले, अब अगर hours में कहे रहे हैं, तो देखो में कैसे शे अब आजाएगी, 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 अब आजाए unit अब देखें डेप पर hours की जगह क्या जाता unit आ जाता life in hours की जगह क्या जाता life in unit आ जाता मतलब इतना असान है डेप पर hour की जगह क्या जाएगा unit आ जाएगा बखी formula वही रहेगा total cost minus scrap value divided by estimated life in unit अब life in unit आपको कितनी देवी हैं सवाल में एक लाग देवी है यह देवी है ना life in unit यह life in unit डेवी है वन लेक तो आपने वन लेक से डिवाइड कर दिया तो आपके पास आप आजाएगा डेप पर unit आजाएगा जिसे कहेंगे unit अब यहाँ पर depreciation expense निकाले के वक्त आप क्या द लिया इंटू आपने 5 कर दिया यह आपका 2015 कहा गया इसी तरह से 2016 में आपने 80,000 units बनाए हैं तो इसको multiply कर दिया आपने 5 से यह आपके पास depreciation calculate होना start हो गया अच्छा जी यहाँ पे एक छोटे सा mistake है कि सवाल मैंने 80,000 लिग दिया इससे आप कर दें क्योंकि इसकी total life एक लागए ज़्यादा तो हो नहीं सकती तो इससे आप कर दें 50,000 मैं सवाल अपने जहन से बना रहा था इसी लिए तो इसको कर दिया मैंने 50,000 ठीक है अब आपको clear होने लगा यह किस सरा से depreciation calculate होता है यह unit हो गया और hour हो गया अब जब solve करेंगे तो इससे बहुत अच्छे तरीके से solve करना तो इन्शालला आजाएगा अब देखें मैं past paper पे लेके जाता हूँ अच्छा यहाँ पे confusion होती है इससर क्या हमने जब life में लिया था तो हमने month कचकर किया था यह unit और hours में होगा ऐसा बिलकुल भी नहीं होगा अल्ला के बंदे जब आपको सवाल में आपको बता दिया कि 2015 में इतने hours चलें और इतने unit बनाएं तो जाहर सी बात है उसी time में चले होंगे और उसी time में बनाए होंगे जब से machine डी है यहाँ पे बच्चे गलती कर लेते है कि इसको भी pro rate कर लेते हैं तो unit और hour में कभी भी नहीं होगा ठीक है अब मैं एक सवाल करवाता हूँ और अच्छा की डियर होगा कि sir यह सवाल किस तरह से solve करेंगे और कोशिश कीजिएगा कि concept शोल ही बनाएं concept के साथ करें तो आप paper में हर सवाल को solve कर सकते हैं otherwise आपको अंदर उचा गया हूँ मां कंपनी परचेश वेरियस थाइपस फ़ एसेट डिटेल जारेस सोल तो मां कंपनी ने वारियस थाइपस फ़चेस करें इसके लिटेल यह हैं बीलिदिंग खरी थी शीन खरीदी एक्विप्मेंट करीदी दो हजार चार पांच ही डेट लिखी य इस्टिमेटिट लाइफ ही ये मैथद है। और ये ओन जन्वरी दिस दुहादार छे। दे कमपनी पेड एक लाग फॉर रिप्लास्टर और वल्स उफ बिल्डिंग। इस्टिमेटिट लाइफ बिल्डिंग फॉर्टी तू फिफ्टी यर्ज बड़ा अच्छा सवाल है। हम इससे सॉल्फ करेंगे तो और मज़ा आएगा सॉल्फ करने में। कैपिटल एक्सपंडीचर की भी इसमें नॉलिज मिलेगी आपको। और साथ ही साथ ये तीनों मेथद के जरीए अब डेप्रिसेशन निकालना सीखोगे और पेपर की प्रेजेंटेशन भी सीख जाओगे। कि पेपर में किस तरह से हम प्रेजेंट करते हैं। अगर कोई चीज आपकी मिस रहे जाती है तो आपको परिशान नहीं होना क्योंकि ये लाइफ क्लास भी है तो आपको वो मिल जाएगी। तो आपने अच्छे से बेस अपने कॉंसेट के लिए करने ठीक है। सबसे पेले हमने कि रहे है कि depreciation expense निकालो 2004 का, 2005 का और 2006 का. Building का, machine का, equipment का, सबका अलगल है। सबसे पहले में निकाल लो building का, ठीक है। अपने heading डाली चेब building का depreciation कौन से method से निकलेगा। Straight line method से निकलेगा। किस से निकलेगा। Straight line. अपने heading डाली, competition of depreciation. यह आपने heading डाली और इसके नीचे आपने लिख दिया building तीक है building आपने लिखा जैसे ही अब आपने building के building के depreciation निकालने का formula, straight line का formula क्या है dep per year depreciation how to calculate depreciation per year the formula is total cost total cost minus scrap value divided by divided by life divided by estimated life in year total cost कितनी है आपके, total cost building की देरा है 20 लाक यहाँपे आपने डिकी 20 लाक minus करना है scrap value, scrap value नहीं दीवी scrap value में आजाएगा zero, क्या आजाएगा, zero आजाएगा, divided by life life आपको बता दी है 40 साथ, आपने 40 से divide कर दिया, यह आपका formula बना तो आपने कैसे calculate किया dep per year, dep per year आपने यहाँपे calculate किया total cost 20 लाक में से, आपने zero minus किया तो आपके पास आगई depreciable cost किया आगई, scrap value total cost में से हम minus करते हैं, total cost में से, जब हम scrap value minus करते हैं तो हमारे पास depreciable cost आजाएगा, divided by 40 कर दिया, तो अब आपके पास depreciation आगया, per year पचला साथ, फिर आपने इसका depreciation expense का head बना दिया, depreciation expense, paper में इसी तरह से present करना, का कि examiner को जितना easy ली समझा सकोगे, उतने अच्छे marks देंगे, 2004 में building चली, 5 में भी पूरी चली, 6 में आगई changing, आपने एक नया plaster लगाया building पर, तो हम पेले 5 और 4 और 5 का निकालते हैं, फिर 6 की calculation बताते हैं, year 2004, year 2005, year 2005, यहाँ पे पूरा पूरा साल चली, जब डेट देखिए, आपने जनवरी है, तो इसका मदलब pro rate भी नहीं करना, पचास हजार 2004 में चली, और पचास हजार, यह जब आपने total किया, एक लाख रुपे, इसे हम कहते हैं, accumulated depreciation, यह आपके पास आगया total debt, अब सवाल, building कहीं कर रहे हैं, अब हुआ यह के 2006 में आपने एक नया प्लास्टर लगाया और building की value को बढ़ा दिया, यह याद रखिएगा, ऐसा कोई खर्चा जो building की life बढ़ा दे, या building की efficiency को बढ़ा दे, या वो खर्चा जो लाजमी हो first time करवाना, वो हमारे सारे capital expenditure के लाते हैं, capital expenditure का मतलब यह है, कि हम अपने इसको balance sheet में लेकर जाएंगे, यह न, यानि कि machine की value का या building की value का part बना देंगे, अब यह लाज रुपे का आपने खर्चा करवाया, जिसकी वज़ा से आगे लिखावा है, कि इसकी वज़ा से क्या हुआ कि building की life extend हो गई, मतलब बढ़ गई, पेले कितने साल थी, 40 साल थी, अब कितने साल हो गई, 50 साल, यहाँ पे students कलती कर लेते हैं, कि जब भी कोई चीज आती है, याद रखिएगा, अब depreciation ऐसे calculate होगा, मैं ब्रावर में ही कर रहा हूँ थाकि सब को समझना है, अब depreciation calculate करने का formula वही straight line है, computation for depreciation by straight line method, formula वही है, यह यहाँ पर भी straight line होगा, 2006 का निकालने जा रहा हूँ, पांच और चार का निकाल लिया, अब formula के अंदर यह आएगा, यहाँ पे आ जाएगी आपकी, सबसे पहरे आप निकालोगे book value, इसका formula कुछ यूँ बनेगा, book value, book value, plus extraordinary, जो आपने खाचा करवाया, extraordinary expense, जो भी आपने क यह इसका formula बनेगा, इसको मैं यूँ भी कह सकता हूँ, कि new cost निकाल लोगा, यह भी लिखो या जो new cost लिख दो, तो मैं नीचे निकालना सिखा देता हूँ, और यहाँ पे estimated life की जगा के आजाएगा, जब भी कोई changing आएगी, चाहे वो method की changing ओ, चाहे वो, कोई भी changing आए, त जड़ा new cost कैसे निकालते हैं, जड़ा code देखिएगा code से, सबसे पहले आप निकालो, यहाँ पे निकालो, सबसे पहले आप निकालो book value, जब changing से पहले, आप depreciation calculate कर चुके उस वक्ता आपकी book value क्या है, तो book value का formula है total cost minus accumulated debt, ठीक है, total cost कितनी थी machine की, 20 लाग रुपे थी, शु बची है, 19 लाग, अब आप machine की new cost निकालो, extraordinary repair के बाद, आपने का कि भाई, अब 19 लाग की बची है, यानिके book value आपकी, book value plus extra expense, जो भी आपने किया, जिसकी वज़ा से life बढ़ गई, ठीक है, अब book value आपकी कितनी है, 19 लाग है, depreciation के बाद, और plus extra repair कितनी का करवाया आपने, एक लाग रुपे का करवाया, new cost आपकी दुबारा 20 लाग हो गई, यह जो समझ में आगया, अब आपने यहाँ पे लिखा 20 लाग new cost पाई, minus scrap value, वही कुछ भी नहीं है, तो zero आगए, अब sir divide किस से करूँ, यहाँ पे, sir क्या 50 से divide करूँ, sir या 40 से करूँ, गलत, 40 से किया त अगर मैंने 50 से divide किया तब भी गलत हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, क्योंकि remaining life चाहिए, sir how to calculate remaining life, बिल्कुल easy, पेले कितने साल थे इसके, 40 साल थे, हमने कितने साल use कर लिए, 2 साल use कर लिए, तो अब बचे 38, इतने बचे 38, अब 38 के बाद नया खर्चा करवाया, जिसकी मतलब 10 साल बर गई, 38 life remaining थी, 10 साल बर गई, तो अब हो गई 48 life, कितनी हो गई, 48, 50 अगर ले लिया, तो इसका मतलब वो 2 साल भी आपने शामिल कर लिए, जो आपने यूज कर लिए, तो वलत हो गया, यहाँ पे हम divide करेंगे 48 से, remaining life, यानि कि कैसे निकाला, 40 थी, 2 साल use कर लि गई, 10 साल बर गई, 38 में 10 पिलस के तो कितने हो गई, 48, तो अब आपका depreciation आएगा, यहाँ पे आपको depreciation सिर्फ एक साल का ही निकालना है, 2006 का, तो आपने सिर्फ 2006 का निकाल लिया, यह 2006, कितना आगया, 41667, तो यह आपका depreciation calculate हो गया, 2006 का, building खतम हो गई, अब आगे की बात करते हैं, अब आती है machine, machine का जो method है वो diminishing है, जुलाई 2005 में खरीदी और 5% rate, अब diminishing कैसे निकालते हैं, अब आपने heading डाली, calculation, 1 minute, calculation, अब आपने heading डाली, computation for depreciation by diminishing method, now how to calculate diminishing method, अब यहाँ पे आपको मैं सिखाता हूँ, diminishing इसका दूसरा format वो है, method है, diminishing में क्या होता है, कि हम जो depreciation चार्ज करते हैं, वो book value पे करते हैं, straight line में cost पे करते हैं, diminishing में हम किस पे करते हैं, depreciation, here हम किस पे निकालेंगे, book value पे, book value का formula क्या है, total cost, minus, aq, accumulated debt, multiply by rate, यह इसका formula है, book value का, तो आप इसका एक चार्ट बना देना, year, इसके बाद आप यहाँ पे लिख देना, total cost, minus, accumulated debt, into rate, ठीक है, यहाँ पे column बना देना, debt expense, और यहाँ पे column बना देना, accumulated debt, paper में इस तरह से कर लोगी, तो जल्दी भी हो जाएगा, और गलतियां होने के chances भी कम है, अब year, कितने निकालने हैं आपको, सिर्फ दो निकालने हैं, 2005 में खरी दिये, तो 6 तक निकालना है, तो 5 और 6 निकालना है, 5 और 6 निकलेगा हाली, year 2005, and 2006, cost इतनी आपकी, 3 नाख रुपे हैं, और rate कितना है, 5 परसन, शुरू में तो आपका accumulated debt zero होगा, तो अभी तो आपने मशीन खरी दिये, 3 नाख में से zero को minus किया, और rate ले लिया, आपने rate कितना है, 5 परसन, 5 परसन को कहते हैं, 0.05, अच्छा, अब एक और चीज़, मशीन खरी दिये, जुलाई में, तो प्रो रेट होगा, डिमीनिशन में, अगर आपने 5 परसन शिर्फ ले लिया, तो यह तो पूरे साल का है, हमें सिर्फ 6 महीने का चाहिए, जुलाई, अगर, सेप्टमबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसमबर, यह रेंडे, दिसमबर, हमें सिर्फ 6 महीने का चाहिए, दिसमबर, यह रेंडे, 6 महीने का चाहिए, multiply by 6 divided by 12 भी करेंगे, तो यह आपका depreciation, यह आपका formula बनेगा, इस तरह से, फिर यहापे आप इसे calculate कर लो, is equal to 3 like minus 0 multiply by 0.05 into 6 divided by 12, यह आपका depreciation, तीन लागे न, ठीक है, accumulated debt में भी सारे साथ अधार आ जाएंगे, पिर जब अगले साल की बारी आएगी, तो हम तीन लाग में से minus कर देंगे सारे साथ अधार जितना use कर चुके, फिर माइने का चक्र नहीं होगा, यह आपका formula बन जाएगा, फिर माइने का चक्र भी नहीं होगा, और सारे साथ अधार minus, यानि कि अब 0 की जगा सारे साथ अधार आगे, यह amount आगे, फिर हम ने इसको सारे साथ अधार को और यह साल के deposition को plus किया, यह total आगे, let's suppose अगर 2007 होता, तो formula क्या बन जाता, सारे साथ minus नहीं होते, बलकि अब कितने minus होते है, 22,000, यानि कि accumulated debt, 22,125 minus होते है, अब आपका depreciation का amount कितना आजाता, और यहां पर हम क्या करते हैं, इन तीनों को plus कर लेते हैं, total तीनों साल का, तो यह 36,000 आगे, that's it, यह diminishing method है, अब हम तीसरे method को पर जाते हैं, जो है sum of your digit, फिर यह सवाल खातम हो जाएगा, फिर मैं आपको बता दूगा कि किसे paper में present करना है, फिर आपने heading डाली, competition of depreciation, अचाहिए, यह कौन सी यह चीज थी, आपने यह आप लिख देना सवाल में, यह machine ली थी, ठीक है, ताके examiner को की अब यह competition by, of depreciation by, sum of year digit, यह किसका है, equipment का है, ठीक है, sum of year digit में सबसे पहले हम निकाल देंगे fraction, क्या निकाल देंगे, fraction, year का sum है, state lentil formula, 10 साल है, अब 10 साल के fraction कैसे निकालोगे, sum of year, यानि के year का sum, यह विससे सिर्फ बिकॉम में आता है, बाकि practical life में कोई इस एंप्लेक नहीं है, एक जम्मा, दो, जम्मा, तीन, चार, आँच, छे, साथ, आँच, नौँ और दस, इस तरह भी करो, या तो फिर दूसरा तरीका एक formula है, इसका दूसरा formula है, इस तरह से भी कर सकते हैं, अब यह एंड कितना है, हमारे पास दस साल इसकी life है, दूसरा एंड 10 प्लस 1, ठीके, तो यह आपके पास आजाएगा, डिवाइड वाइड वाइड टू, एसको ऐसे करेंगे, 10., break it open, 10 प्लस 1, इवाइड वाइड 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 है, 55 life आएगी साही है यह इसकी life आगई fraction में 55 इसकी life होगी 10 plus 1 11 11 को 2 से divide किया 5.5 ठीक है 10 से multiply गए 55 यह इसका fraction आगया अब आप इसका formula लगाओगे total cost minus scrap value वही straight line वाला और इसको divide कर दोगे आप divide कर दोगे life in fraction से पहले fraction निकालना है ताकि आप वही straight line वाला ही formula है total cost इतनी है इसकी 4,40,000 और life in fraction 55 scrap value कुछ नहीं तो 0 है ठीक है 4,40,000 scrap value 0 ठीक है और life in fraction कितनी आगई आपकी 55 जो आपने calculate कि है divided by 55 तो आपका per year depreciation per fraction आगया है अभी अपका depreciation expense निकाला नहीं है depreciation expense ऐसे निकालेंगे depreciation expense निकालेंगे तो अज़ार चे का किसका निकालेंगे दो अज़ार चे का अब year 2006 का depreciation कैसे निकलेगा अब आपका ये अब आपका ये अज़ार ये आपका ये इस ताना से कांटिंग करते लेकिन अगर जनवरी होता ये अगर अगर आपका ये और ये तो पर इसकी calculation अरगे अभी सर्फ एक साल ही तो में आपको वही बता देता हूं अप्रेल दो अधार छे तो multiply by 10 और अप्रेल से तो यानि कि 9 महीने होंगे तो 10 एक friction है reverse counting का ठीक है इसको फिर multiply by 9 divided by 12 भी करेंगे अगर यह जन्वरी होता तो बस 10 सब छोड़ देते लेकिन अगर जन्वरी नहीं है तो फिर आपको मजीद आगे month का भी चक्कर करना होगा multiply by 9 divided by 12 यह आगे आपका depreciation expense 2006 का अब इसने सवाल में मांगा क्या क्या है तीन सल का depreciation मांगा वो आपने निकाल लिया एरा record करो extraordinary repair को extraordinary repair को record करने का तरीके कार क्या है जहां भी extraordinary debit credit करोगे मैं नीचे कर देता हूँ आप एक entry बना दोगे requirement number 2 की required 2 की क्या entry बना दोगे extraordinary repair को debit करके किस के उपर करवाया था building के उपर तो building debit हो जाएगी और cash credit हो जाएगा यह record हो जाता है ठीक है na building का ही part बनेगा narration में लिख दोगे तो record extraordinary repair paid ठीक है amount आजाएगी लाग रुपे तो यह आपका recording हो जाएगी ताकि आप यह नॉर्मल सी चीज़ें तो इसलिए मैं fast चला रहा हूँ concept failure हो चुके है आप सबको इसके बड़ depreciation expense कह रहा है कि 2006 का record करो 31 December 2006 को depreciation expense की entry क्या बनेगी तो मैं यह ही इसके नीचे बना रहा हूँ depreciation expense debit depreciation expense debit allowance for depreciation depreciation अच्छा आप building है तो building का अलग एक साथ entry बनाओ या double double बनाओ मैं कहूंगा के साथी बना दो ताकि जान चुट जाए paper में परिशानी नाउ टाइम कम होता है building का भी है machine का भी है और third equipment एक साथी paper में बना गेरा अच्छा आप depreciation expense के इस building का कितना अब building का आपने निकाला था यह रहा यह building है ना यह building थी calculation यह building की थी 2006 का यह रहा चेंज वा था तो 41667 यह आपने ले लिया 41667 और machine का कितना था यह रह machine 2007 तो मांगा नहीं था यह रहा यह रहा मशीन का 2006 का कितना था 14625 तो आपने एक एक पर के बनाया कि बिल्डिंग का था 41667 और machine का कितना था 14 यह रह machine का है न डिमिनिशिंग के साब से 14625 14625 और equipment का यह रह sum of your digits से निकाला साथ हजार यह 60,000 आ गया ठीके आपने पिर इन तीनों का total कर लिया और आपने debit कर दिया इन तीनों को 41667 पिलस 14625 पिलस 60,000 एक इंट्री बना देना था कि आपका paper में परिशानी ना तो यह आपका to record depreciation हो गया इस तरह से machine की cost ले ली और machine का accumulated depth जो आपने calculate किया है वो minus करते ना है और equipment जैसे example के तौर पे balance sheet का format रखोगे asset रखोगे asset के बाद non current asset की heading आ जाएगी आपकी non current asset ठीक है अपर balance sheet आप लिख दोगे जो भी लिखते हो partial balance sheet year ended लिख दोगे आपके as on year ended जो भी आपका साल है और bracket पे लिख देना partial ठीक है year ended as on year ended जो भी साल है आपका as on year ended 31 December 2006 asset non current asset non current asset में आप building है सबसे पहले तो आपने लिखा building building की cost कितनी है आपकी सवाल में 20 लाक plus 1 लाक और आपने करवाई थी building की cost होगे 21 लाक ठीक है 21 लाक में से less कर दो गया accumulated debt total 2006 तक की बना रही तो 2006 तक का 2006 तक का कितना निकाला था आपने यह यहां पर calculate किया था दो अधार चेका टोटल यह एक लाक और यह टीनों को मिला दिया जाए यानि कि यह दो सालों का था और यह एक साल का तो 14667 यह आगे आपकी मुलैस कर दिया आपने 14667 यह जो आपके पास बची 141667 यह अब जब आपके पास बची यह कहलाती है book value क्या कहलाती है book value इसी तरह अज़ एम चूझा इसा हम आपके दो मीशन साथ आपके बड़